हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सब आज मैं आपके लिए बहुत अच्छी वीडियो लेकर आई हूँ यह देखे मेरे पास यह गोल्डन कलर का कपड़ा है जिससे कि आज मैं आपको लटकन बनाना सिखाऊंगी तो चलिए अपनी वीडियो श्टार्ट करते हैं यह देखे पहले हम इस कपड़े को यहां से बीच से कट करेंगे यह देखे हमारा कपड़ा चितरा कट हो गया है अब मेरे पास यह इस तरह की लैस रखी हुई है जिसको कि मैं इसके उपर लगाऊंगी यह लटकन जो है मैं आपको सुई दागे की साहिता से यह बना कर दिखाऊंगी आपको इसमें सिलाई मसीन की कोई जरूरत नहीं है यह देखे मैं इसको सुई दागे से अच्छी तरह से सील दूँगी तरह देखे माम में अपनी एक्स्ट्रा एब खाऊंगी देखे चया नहीं है कट कर देंगे और इसको इस तरह से फोल्ड करके यहां पर अच्छी तरह से इसकी सिलाई करेंगे यह देखे हमें किस तरह से इसकी यहां से सिलाई करनी है अब हम इसको यहां से थोड़ा तिरची सिलाई करेंगे इसकी सीदी सिलाई नहीं करेंगे इसकी सिलाई करकर दिखा रही हूं इस तरह से तिरची सिलाई करनी है कि देखे हमारे यहां तक जो है तिर्ची सिला ही हो गई है यह देखें मेरे पास यह इस तरह की छोटी छोटी लैस रखी हुई है जिनको मैंने छोटी छोटी पीस में कट कर लिया है अम आपको यह देखें नीचे की साइड से इसको अंदर डाल कर यहां पर इसको सिला ही लगाएंगे यह देखे हम इसको यहाँ पर अच्छी तरह से यहाँ पर सील देंगे और फिर इदर से भी हम यह तिर्ची सिलाई लगाएंगे यह देखे हमारी यह सिलाई यहाँ पर कम्प्लीट हो गई है अब हम इसका यह एक्स्ट्रक अपड़ा है जो यह कट कर देंगे अब हम इसको सीधा करेंगे यह देखे हमारी यह एक लटकन जो है यह बनकर रेडी हो गई है यह देखे हमने इसको जो है ची तरह से सीधा कर लिया है और यह हमारी एक लटकन जो है बनकर कितनी सुन्दर लग रही है इसी तरह से हम अपनी और लटकन बनाएंगे यह देखे इसी तरह से मापको एक लटकन और बना कर दिखाऊंगे इसी कलर की इसके उपर भी हम यह लैस इस तरह ही लगाएंगे जैसे कि हमने उस वाली लटकन पर लगाई थी लटकन बनाने का बहुत ही आसान तरीका है आप खुद भी लटकन को बना सकते हो कि देखे हम इसकी आप पर अच्छी तरह से शिलाई करते जाएंगे अच्छी तरह से शिलाई करते जाएंगे कि यह देखे हमारी यहां तक शिलाई हो गई है अब हम अपनी एक्स्ट्र लैस कट कर देंगे अब हम इसको इस तरह से फोल्ड करके इस पर शिलाई लगाएंगे यह देखे हैं आप द्यान से देखना कि यह शिलाई किस तरह लगानी है यह शिलाई जो है सीधी नहीं लगानी थोड़ी तिरची लगानी है यह देखे हैं अमारी शिलाई जो है यह तक कंप्लीट हो गई है अब इसके अंदर भी हम यह इस तरह की लैस डालेंगे और इसको भी इसी तरह से सील देंगे यह देखे हैं इसको चितरह से सीलने के बाद इस साइड से भी हम अपनी सीलाई जो है यह तिरची लेकर जाएंगे यह देखे इस तरह से हमें अपनी सीलाई करनी है यह देखे हमारी सीलाई जो है यह आपर कम्प्लीट हो गई है अब हम यह एक्स्ट्रा कपड़ा जो है यह कट कर देंगे यह देखे हमारी लटकन जो है यह बनकर रेडी हो गई है यह देखे हमारी यह दो लटकन जो है बनकर अच्छी तरह से रेडी हो गई है म은 आपको लटकन बनाकर दिखाऊंगी यह देखे हमारी पिंक कलर की कपड़े की लटकन बनाकर दिखाऊंगी यह देखे हम इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसको यह ओन से कट कर देंगे इसको कट करने के बाद हम यहां से इसको बीच से यहां से कट करेंगे कि यह देखें इसके उपर भी हम इस तरह से यह वाली लास लगाएंगे इस तरह की लटकन आप अपने गर पर वेस्ट पढ़ेवे कपड़े से बना सकती हैं पाद हे से बना सकते हैं कि यह देखिया हमारी इस इलाई जाए यहां पर कम्प्लीट हो गई है कि अच्छा कर देखिया अपनी एक्स्ट्रे लैस कट कर देंगे अब इसको भी आम इसी तरह से फोल्ड करकर तिर्ची सिलाई लगाएंगे कि यह देखिया यहां तक हमारी इस इलाई लग गई है यह देखिया अब इसके अंदर हम यह वाली लैस्ट डालेंगे और इसको भी अच्छी तरह से शील देंगे यह देखिया यहां से भी आम इस साइड से भी है तिर्ची सिलाई करनी है यह द्यान रखना है कि आपको हमें सीधी सिलाई नहीं करनी है यह सिलाई थोड़ी तिर्ची करनी है यह देखिया यहां पर हमारी सिलाई कमप्लीट हो गई है अब हम यह एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर देंगे यह देखिया अब हम अपनी लटकन को सिधा करेंगे यह देखिया हमारी लटकन जाए बनकर कमप्लीट हो गई है इसी तरह से हम पिंक कलर की एक और लटकन बनाएंगे इसको भी हम इसी तरह से सिलाई करेंगे इसी तरह से सिलाई करेंगे यह देखिया हम इसकी यहां से अच्छी तरह से सिलाई करेंगे इसी तरह से सिलाई करेंगे यह देखिया हम है यह दो यह देखें यहां पर हमारी सिला जो है कम्प्लीट हो गई है अब इसको भी हम इसी तरह से फोल्ड करेंगे यह देखें फोल्ड करने के बाद इस पर भी हम इसी तरह से शिलाई लगाएंगे जैसे कि हमने बागी लटकनों पर लगाई हैं जैसे कि अव्यज़ पर आप दशी तरह से तरह से शिलाई यह देखें आप देखें अब आपने जो आइ तिर्ची शिलाई यहां तक हो गई हैं यह देखेंगे अब इसके अंदर हम यह वाल लाज डालेंगे और इसको यहां से सिलाई करेंगे यह देखेंगे हमारी यह सिलाई यहां पर कम्प्लीट हो गई है और यहां एक्स्ट्रक अपड़ाया से कट कर देंगे अब अपनी लटकन को सीधा करेंगे यह देखें हमारी लटकन भी इतनी अच्छी तरह से बनकर तैयार हो गई है यह देखें पिंक कलर की मैंने चार लटकने बनाई है और गॉल्डन कलर की तीन लटकने बनाई है अब आपको यह लगा कर दिखाऊंगी कि आमें किस तरह से लगानी है यह देखें हम इनको इस तरह से रखकर यहां पर अटैच करेंगे यह देखें मैं सारी लटकनों को इस तरह से आपर एक साथ अटैच कर दूँँगी यह देखे हैं हमारी लटकन यहां पर अटेच हो गई है और हम यह एक्स्ट्रा यहां से जो यह लैसा है यह कट करेंगे यह देखे मेरे पास यह इस तरह है के मोती रखे हुए है जिनको मैं इसमें लगाऊंगी यह देखे इनको भी हम सुई दागे की साहिता से ही लगाएंगे यह देखे इस तरह से हम अपनी मोती समर डालते जाएंगे मेरे पास दो कलर के मोती हैं पिंक कलर के और गोल्डन कलर के यह देखे जो कि आम इसमें अच्छी तरह से डालेंगे इस तरह की लटकन जो आप अपनी आवे ड्रेस पर भी लगा सकते हैं और सिंपल ड्रेस पर भी लगा सकते हैं यह इस तरह की लटकन दोनों ड्रेस ओपर ही सुन्दर लगती हैं झालिए यह देखें मोती डलने के पाद हमारी लटकन जो आई कितनी सुन्दर लग रही है अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करना सेर करना और सब्सक्राइब करना यह देखें इनका लुक कितना अच्छा रहा है ओके बाई फ्रेंड्स